Hello everyone, this is your friend Sabiha. Welcome back to our channel Stairs to Excellence, जहाँ पे आपको B.Ed से रिलेटेड वीडियोस मिलते हैं। सो गाइस, इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे Educational Management के बारे में, उसका meaning, Objectives and Importance. So ये सारी चीज़ें आज हम इस सेशन में कवर करेंगे। तो ये सेशन शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और वीडियो पसंद आता है तो एंड में लाइक कर देना। Okay, so let's get into the video without any time pass. शुरू करते हैं एक ब्रीफ Introduction के साथ। अब जो ये मैनेजमेंट वर्ड है, it originated from the Italian word manager which means to handle. ये जो वर्ड आया है वो इटालियन वर्ड से आया है, मैनेजर से। ओके, ये स्पेलिंग आपने याद रखना है, जिसका मतलब होता है टू हैंडल, हैंडल करना चीजों को। ओके, किसी भी चीज को सुपरवाइज करना आप बोल सकते हो या डायरेक्ट करना। Okay, management is a universal phenomenon, it is a very popular and widely used term. इसको यूनिवर्सली एक्सेप्ट किया गया है, ये एक यूनिवर्सल फेनोमिनन है। मतलब सिर्फ और सिर्फ ये इंडिया में एप्लीकेबल नहीं है या सिर्फ इंडिया में ही नहीं देखने को मिलेगा आपको, ये आप कोई भी कंट्री में चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी। ओके, क्या देखने को मिलेगा? मैनेजमेंट देखने को मिलेगा। जैसे कि ग्रेविटी है, वो आपको सिर्फ और सिर्फ इंडिया में नहीं देखने को मिलेगी, वो आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाओ आपको ग्रेविटेशन देखने को मिलेगा। सो, ये एक एग्जाम्पल था। तो इसी तरीके से मैनेजमेंट भी क्या है, एक यूनिवर्सल फिनोमिनन है, ग्लोबली जिसको हम बोल सकते हैं कि ऑल अराउंड the world आप ये चीज़ को देख सकते हो, बहुत ही पॉपुलर है। All organisations, business, political, cultural और social are involve in management because it is the management which helps and directs the various efforts towards a definite purpose. अब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो बिजनेस से रिलेटेड हो, पॉलिटिकल हो, कल्चरल हो, सोशल हो, हर जगह मैनेजमेंट इन्वॉल्व है। ओके, और मैनेजमेंट क्यों इन्वॉल्व है, क्या काम क्या करता है, ये हेल्प करता है, मदद करता है जो है हमें काम कैसे करना है, जो हमारा पर्पस है उसको हमें कैसे अचीव करना है, हमारा जो मकसद है, एम है, उसको कैसे अचीव करना है, उस एम को अचीव करने के लिए हमें इन शॉर्ट डायरेक्ट करता है। सो, इसी को कहा जाता है मैनेजमेंट। अंडरस्टूड? अब अगर मैं बात करूं Meaning की, so according to F W Taylor, management is an art of knowing what to do, when to do and see that it is done in the best and cheapest way.
सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो मैनेजमेंट है वो एक आर्ट है। हर किसी के अंदर ये आर्ट नहीं होता है। जो मैनेजमेंट स्किल है वो सबके अंदर नहीं होती है। चीज़ों को कैसे मैनेज करना है वो हर किसी को नहीं आता है। सो ये क्या है, एक आर्ट है। It is an art of knowing what to do, क्या करना है ये पहचानना, when to do, कब करना है, and see that it is done in the best and cheapest way. और ये भी देखना कि जो काम है वो अच्छी तरीके से किया जाए, सस्ते से सस्ते वे में, ठीक है। तो ये होता है एक मैनेजमेंट, मतलब चीज़ों को कैसे करना है, कब करना है और चीपेस्ट वे में कैसे कर सकते हैं उसको, उस काम को, उसको कहा जाता है management. Clear? Now good management includes both being effective and efficient. ये दोनों टर्म्स आपको याद रखने हैं, इफेक्टिव एंड एफिशिएंट, ये दोनों का कॉम्बिनेशन होना जरूरी है गुड मैनेजमेंट में। Effective is like fitting square pegs in square holes and round pegs in round holes, मतलब टास्क को अप्रोप्रिएट तरीके से करना, सही तरीके से करना, that is effective. Okay, and efficient मतलब टास्क को सही से करने के साथ साथ जो रिसोर्सेज है उसका कम से कम इस्तेमाल करना, मतलब वेस्ट ना करना, ज़्यादा चीज़ों को कंज्यूम ना करना, टाइम को भी ज़्यादा कंज्यूम ना करना या फिर एफर्ट, ठीक है। सो ये सब चीज़ों को ज़्यादा कंज्यूम ना करना, उसका मतलब होता है एफिशिएंट। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन अगर हो जाए तो उसे कहा जाता है good management. Clear? Now the educational management is the process of planning, organizing, directing and controlling the activities of an institution by utilizing human and material resources so as to effectively and efficiently accomplish functions of teaching, extension work and research. अब मैनेजमेंट तो हमने देखा कि क्या है। मैनेजमेंट मतलब किसी भी चीज़ को हैंडल करना, डायरेक्ट करना या सुपरवाइज करना, that is management. Management का लेकिन एजुकेशन में क्या काम? तो ऑब्वियसली मैनेजमेंट तो हर जगह रिक्वायर्ड है, चाहे वो घर हो, ऑफिस हो, हॉस्पिटल हो, प्राइवेट सेक्टर हो, पब्लिक सेक्टर हो, मैनेजमेंट का होना ज़रूरी है। अगर मैनेजमेंट प्रॉपर नहीं होगा तो चीज़ें सही तरीके से वर्क नहीं करेगी। सो, इसी तरीके से एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में भी मैनेजमेंट का होना ज़रूरी है। So basically it is a process of planning, organising, directing and controlling the activities of an institution. जो भी इंस्टीट्यूशन है वहाँ पे जितनी भी एक्टिविटीज़ होती है उन सबको प्लान करना, ऑर्गेनाइज करना, डायरेक्ट करना और कंट्रोल करना। Okay, by utilising human and material resources. किसका यूज करके? ह्यूमन और मटेरियल रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके। What is human resources? Human resources मतलब जो भी वहाँ पर इंस्टीट्यूशन में जितने भी टीचर्स हैं, जितने भी स्टाफ मेंबर्स हैं, चाहे वो नॉन टीचिंग हो, टीचिंग हो, जितने भी प्यून हैं, उन सब का सही से इस्तेमाल करना। मतलब फॉर एग्जाम्पल एक क्लासरूम में थर्टी स्टूडेंट्स के लिए एक टीचर होनी चाहिए। अब अगर स्टूडेंट का रेशो बढ़ जाएगा, फॉर एग्जांपल सिक्सटी या सेवेंटी हो जाए और उसके लिए एक ही टीचर रहे, तो ये बहुत ही ज़्यादा अनफेयर हो जाएगा दोनों के लिए, स्टूडेंट के लिए भी और टीचर के लिए भी। तो यही बोला गया है कि ह्यूमन रिसोर्सेज को सही से यूज़ करो, यूटिलाइज प्रॉपर करो, चाहे वो टीचर हो, चाहे वो स्टाफ मेंबर हो या फिर प्यून हो, सबको ड्यूटीज प्रॉपर दो। ओके, मटेरियल रिसोर्सेज का भी सही से इस्तेमाल करो। मटेरियल रिसोर्सेज मतलब चाहे वो क्लासरूम हो, एक्टिविटी रूम हो, लैब हो, कंप्यूटर लैब हो, लाइब्रेरीज हो, ये सारे मटेरियल रिसोर्सेज का भी हमें सही से इस्तेमाल करना है। Okay, so as to effectively and efficiently accomplish function of teaching, extension work and research, ताकि जब हम ह्यूमन एंड मटेरियल रिसोर्सेज का सही से इस्तेमाल करेंगे ये सारी एक्टिविटीज़ को करने के लिए, तो इससे क्या होगा, हम जो भी अकम्प्लिश करना चाहते हैं वो हम आसानी से कर लेंगे, चाहे वो टीचिंग से रिलेटेड हो या एक्सटेंशन वर्क से रिलेटेड हो या फिर रिसर्च से रिलेटेड हो, हम प्रॉपरली चीज़ों को अकम्प्लिश कर पाएंगे। क्लियर? अब बात करते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Educational Management की, मतलब क्या मकसद है Educational Management का, क्या एम है। So the main objectives of educational management are getting maximum results with minimum efforts. कम से कम एफर्ट लगा के ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा रिजल्ट सिक्योर करना, मतलब हमें आउटपुट बहुत ही अच्छा मिलना चाहिए कम से कम एफर्ट लगा के। स्मार्ट वर्क करना है हमें, कहाँ पर जो हमारे ह्यूमन रिसोर्सेज है, मटेरियल रिसोर्सेज है, उनको प्रॉपर यूटिलाइज करके बेस्ट कॉम्बिनेशन निकालना है और रिजल्ट जो है, आउटपुट जो है वो हमें बेहतरीन सिक्योर करना है। Second is managing school programs and activities. क्यों मैनेजमेंट की ज़रूरत है एजुकेशन में? ताकि हम जितने भी स्कूल प्रोग्राम्स है उसको मैनेज कर सके, जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं उसको मैनेज कर सके, राइट। जो रिपब्लिक डे है, इंडिपेंडेंस डे है, टीचर्स डे है, स्पोर्ट डे है, एनुअल डे है, कितने सारे प्रोग्राम्स होते हैं, कितनी सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, उन सबको मैनेज करना होता है प्रॉपर तरीके से, तो वहाँ पे हमें मैनेजमेंट की ज़रूरत है, right. Next is to coordinate school activities. जो भी एक्टिविटीज स्कूल में होती है उसको कोऑर्डिनेट करने के लिए ज़रूरत है हमें। To maintain a public image of the institution. अब अगर मैनेजमेंट प्रॉपर रहेगा तो कोई भी इंस्टीट्यूशन की इमेज ऑटोमेटिकली अच्छी बनेगी लोगों के सामने, लेकिन अगर मैनेजमेंट ही खराब रहेगा स्कूल का, सो उस इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन की इमेज अच्छी नहीं बनेगी पब्लिक के सामने। Clear? Now next is motivating. अब सबको अगर ड्यूटीज इक्वली अलॉट होगी तो सब लोग, जितने भी स्टाफ मेंबर है, ये नॉन टीचिंग हो या टीचिंग स्टाफ हो, सब लोग मोटिवेटेड रहेंगे। किसी को भी एक्स्ट्रा बर्डन नहीं होना चाहिए या कोई भी फ्री ना हो, सबको इक्वली ड्यूटीज अलॉट हो तो वो ऑटोमेटिकली मोटिवेटेड फील करेगा काम करने के लिए।
Next is managing conflicts and stress. जब भी स्ट्रेस होने लगे, कॉन्फ्लिक्ट्स आने लगे या कुछ लड़ाइयाँ होने लगे आपस में, टीचर्स में या स्टाफ मेंबर में या प्यून में, तो उन चीज़ों को प्रॉपर तरीके से मैनेज करना ये भी ज़रूरी है, right. Next is healthy and conducive school climate. जो स्कूल का क्लाइमेट हो वो भी बहुत ही अच्छा हो, हेल्दी हो, लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ मिले, लोगों, लोग वहाँ के हेल्पफुल हो, लोग वहाँ के इनकरेज फील करें, ठीक है, राइट, पॉजिटिव एनवायरनमेंट हो in short. Maintaining school records and financing. बहुत सारे रिकॉर्ड्स होते हैं स्कूल के, उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए हमें मैनेजमेंट की ज़रूरत है। इवन फाइनेंसिंग, ये बहुत ही बड़ी चीज़ है, फाइनेंसिंग को मेंटेन करना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है। Next and last is good management. Management का अच्छा होना ये सब चीज़ करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसीलिए हमें एजुकेशन में मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़ती है। I hope you got all the points. अब बात करते हैं Importance of Educational Management की। So the very first one is educational management helps in realization of educational objectives. मतलब हमारे इंस्टीट्यूशन का क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या मकसद है, उसको अचीव कर सकते हैं हम Educational Management के हेल्प के थ्रू। ओके, जो भी हमारा विजन है, इन शॉर्ट जो भी हमारा मकसद है, उसको अचीव करना ये Educational Management से आसानी से हो पाता है। Next is by using educational management human and physical resources are used effectively. Educational management का यूज करके हम ये दोनों रिसोर्सेज को अच्छे से और इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं कि कब, किसको और कैसे यूज करना है। प्रॉपर तरीके से हम रिसोर्सेज को यूज कर पाते हैं, इस्तेमाल कर पाते हैं। Next is educational management helps to create suitable environment for the growth and development of children. अब Educational Management अच्छा होगा तभी ही तो हम कोई भी एक्टिविटीज ऑर्गेनाइज कर पाएंगे। हम कोई भी फंक्शंस या कोई भी एक्टिविटीज क्यों करते हैं? ताकि बच्चों की अच्छी तरीके से ग्रोथ हो, डेवलपमेंट हो, राइट। तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बच्चों की अच्छा होने के लिए मैनेजमेंट का अच्छा होना ज़रूरी है, तभी हम ये सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज कर पाएंगे। तो इसीलिए ये सारा इन्वायरमेंट क्रिएट करने के लिए Educational Management की ज़रूरत पड़ती है। Educational management helps to increase the quality of education. Education की क्वालिटी इंक्रीज करने के लिए भी इसकी ज़रूरत पड़ती है। Next is it provides healthy atmosphere for new innovative methods, research and academic enrichment. अब अगर मैं बात करूं प्रेजेंट सिचुएशन की ही, तो कोरोना की वजह से जो टीचिंग मेथड है वो भी काफ़ी चेंज हो गया। पहले टीचर्स जो है वो फॉर्मल मेथड से पढ़ा लिया करते थे स्टूडेंट्स को, लेकिन अब उन्हें ऑनलाइन टीचिंग करनी पड़ती है। तो इससे बहुत सारे एप्लीकेशन आ गए हैं प्ले स्टोर पे जिसको डाउनलोड करके हम जो है बच्चों को पढ़ाते हैं, लाइक जूम है, गूगल क्लासरूम है, गूगल मीट है। तो ये सारे एप्लीकेशंस को आजकल यूज़ करते हैं टीचर्स बच्चों को पढ़ाने के लिए। तो ये क्या है, एक न्यू मेथड है। इससे पहले कभी भी कोई भी टीचर ने इस सारे एप्लीकेशंस का यूज़ किया ही नहीं, ना ऐसे एप्लीकेशंस बने थे पहले, राइट। तो ये क्या है, एक न्यू मेथड्स है। तो ये सब चीज़ों को लेकर जो है टीचर्स को ट्रेन करना, ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि अभी कई सारे ऐसे टीचर्स हैं जिनको ये मेथड्स यूज़ करना नहीं आता है। तो अगर मैनेजमेंट अच्छा होगा तो ही तो वो टीचर्स को अपने ट्रेन कर पाएगा, राइट, ये सारे न्यू मेथड्स को सिखाने के लिए। तो इसीलिए मैनेजमेंट का अच्छा होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पर। Clear? Now next is educational management helps in creating and enhancing good public image of the school. अगर मैनेजमेंट अच्छा होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया था, तो ही स्कूल की अच्छी इमेज लोगों के सामने बन पाएगी। Clear? Next and last is educational management helps in clarifying the division of power. It helps in distribution of work and responsibility among staff members. In short, यहाँ पर हमें फेवरेटिज्म स्कूल में नहीं करना है, हर एक को ड्यूटीज़ इक्वली अलॉट करनी है, चाहे वो सीनियर टीचर हो या चाहे वो फ्रेशर हो, हर एक को इक्वली जो है पीरियड अलॉट करने हैं। किसी को भी ड्यूटीज़ एक्स्ट्रा नहीं देना है, किसी को भी फ्री नहीं रखना है, किसी को भी एक्स्ट्रा वर्क नहीं देना है, किसी को भी एक्स्ट्रा जो है प्रॉक्सीज नहीं देनी है। तो यहाँ पर हमें हर किसी को इक्वली, अ, जो है ड्यूटीज़ देना है, काम देना है, सबको प्रॉपर तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है, ताकि किसी के लिए भी बर्डन ना हो और कोई भी फ्री फील ना करे। सो यहाँ पर इस चीज़ का ख्याल रखना भी Educational Management की रिस्पॉन्सिबिलिटी, और वही हमें हेल्प करता है ये सारी चीज़ों को प्रॉपर तरीके से चलाने में। सो ये था इम्पोर्टेंस, और यहाँ होता है हमारा सेशन ख़त्म। सो, अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना, और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care of yourself and thanks a lot for watching.